जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा दो हज़ार तेईस की तैयारी के लिए मध्य प्रदेश के इतिहास से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न, और यह मध्य प्रदेश के इतिहास से रिलेटेड फर्स्ट पार्ट होने वाला है। ऐसे ही और पार्ट्स आप लोगों के लिए आएंगे जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी। तो आज हम बहुत सभी क्वेश्चन पढ़ेंगे जो कि ऑलरेडी एमपी गवर्नमेंट की किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, भोपाल में स्थित पुरानी विधानसभा को और किस नाम से जाना जाता है? क्या पूछा गया है? भोपाल में स्थित पुरानी विधानसभा को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो आप लोगों को दिए गए ऑप्शंस में से कमेंट करके बताना है। इसका करेक्ट आंसर होने वाला है option number B, Minto Hall के नाम से। भोपाल में स्थित पुरानी विधानसभा भवन को मिंटो हॉल के नाम से भी जाना जाता है। इस ऐतिहासिक इमारत का निर्माण बारह नवंबर उन्नीस सौ नौ में नवाब सुल्तान जहां बेगम ने अपने राज्य में आने वाले विशेष अतिथियों के लिए वायसराय लॉर्ड मिंटो के द्वारा इस भवन की आधारशिला रखवाई थी। और इस भवन के जो वास्तुकार हैं वह ए सी रोबन थे। ये भी आप लोगों को याद रखना है, आप लोगों से पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं, यदि आप लोग मध्य प्रदेश पटवारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज हम मध्य प्रदेश पटवारी एग्जाम की बेस्ट बुक के बारे में चर्चा करने वाले हैं जो कि चक्षु प्रकाशन की है। और इस बुक को पटवारी एग्जाम के नए सिलेबस के आधार पर तैयार किया गया है, जिसमें सभी सब्जेक्ट को फुल डिटेल के साथ आपको समझाया गया है। साथ ही साथ सभी सब्जेक्ट के एम सी क्यूज क्वेश्चन भी विथ डिटेल्स आप लोगों को दिए गए हैं और आप लोगों को इसमें प्रैक्टिस सेट भी दिए गए हैं, जिससे आप लोगों की प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले पटवारी एग्जाम में आप लोगों का भी सिलेक्शन हो पाएगा। तो जिन्होंने अभी तक इस बुक को प्राप्त नहीं किया है वह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके FLIPKART या AMAZON के माध्यम से भी इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, नहीं तो अपने नज़दीकी मार्केट से भी इस बुक को प्राप्त करके अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर हमसे पूछा गया है, अहिल्याबाई निम्न में से किस राजवंश से संबंधित थी? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया अहिल्याबाई इनमें से किस राजवंश से संबंधित थी। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, होलकर राजवंश से। अहिल्याबाई का संबंध होलकर राजवंश से था और इनका जन्म जो है इकतीस मई सत्रह सौ पच्चीस को हुआ था। इनका विवाह इंदौर के संस्थापक महाराजा मल्हार राव होलकर के पुत्र खांडे राव होलकर से हुआ था और इन्होंने खांडेराव होलकर के निधन के बाद इंदौर पर शासन किया और इनके जो सेनापति थे वह तुकोजी राव होलकर थे। तो इनके सेनापति का नाम भी आपको याद रखना है, क्योंकि यह क्वेश्चन एमपीएसआई एग्जाम दो हज़ार सत्रह में पूछा गया था कि अहिल्याबाई होलकर ने अपना सेनापति किसे नियुक्त किया था, तब आपका आंसर होगा तुकोजी राव होलकर को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा गया था। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया था किसने दूसरी शताब्दी में मालवा पर विजय प्राप्त की थी। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया था इनमें से किसने दूसरी शताब्दी में मालवा पर विजय प्राप्त की थी। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह आप लोगों का होने वाला है ऑप्शन नंबर सेकंड, गौतमी पुत्र सतकर्णी ने। गौतमी पुत्र सतकर्णी ने दूसरी शताब्दी में मालवा पर विजय प्राप्त की थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है अजयगढ़ किसके द्वारा स्थापित किया गया था। और यह जो क्वेश्चन है हाल ही में एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार बाईस में पूछा गया था। हम लोग आप लोगों को एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार बाईस के पेपर का भी फुल सॉल्यूशन करा रहे हैं, आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। यहां पर आप लोगों से पूछा है अजयगढ़ किसके द्वारा स्थापित किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, गुमान सिंह के द्वारा। अजयगढ़ की स्थापना सत्रहवीं शताब्दी में सत्रह सौ पैंसठ में गुमान सिंह के द्वारा की गई थी। इसके बाद अठारहवीं शताब्दी में राजा अजयपाल द्वारा इसको पुनर्निर्मित करवाया गया था। यहाँ पर पत्थर की नक्काशी पर बना हुआ राजा अमन का महल अत्यधिक प्रसिद्ध है। तो आप लोगों से यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राजा अमन का महल, और कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार बाईस में पूछा गया प्रश्न है राजा अमन का महल कहां स्थित है, तब आपका आंसर क्या होगा, अजयगढ़ में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया था देवास की स्थापना किसने की थी। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है दिए गए ऑप्शंस में से देवास शहर या देवास रियासत की स्थापना किसने की थी। तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट तुकोजी राव और जीवाजी राव ने। देवास रियासत की स्थापना मराठा सम्राट जीवाजी राव और तुकोजी राव के द्वारा बारह दिसंबर सत्रह सौ अट्ठाईस को किया गया था। देवास के प्रमुख आकर्षण केंद्रों में चामुंडा माता देवी मंदिर और साथ ही साथ खिवनी अभ्यारण्य, सिद्धेश्वर मंदिर और काकड़ा कृषि मेला और साथ ही गेट ऑफ देवास जिसे समाजी द्वार के नाम से भी जाना जाता है, यह सभी देवास के प्रमुख दर्शनीय स्थल है। तो आप लोगों से कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार सत्रह में पूछा गया और पटवारी एग्जाम दो हज़ार सत्रह में पूछा गया प्रश्न है समाजी द्वार कहां स्थित है, तो आपका आंसर होगा देवास में, जिसे गेट ऑफ देवास के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है, कहा जाता है कि मध्यप्रदेश के जिले में मध्यप्रदेश के किस जिले में कृष्ण और बलराम ने अपनी शिक्षा प्राप्त की थी। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, उज्जैन में। मध्यप्रदेश के उज्जैन जिले में भगवान कृष्ण और बलराम ने और साथ ही साथ उनके मित्र सुदामा ने सांदीपनी मुनि से अपनी शिक्षा प्राप्त की थी। कृष्ण ने चौसठ विद्या और सोलह कलाओं का ज्ञान प्राप्त किया था। उज्जैन में क्षिप्रा नदी के तट पर महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग स्थित है और यहाँ पर प्रत्येक बारह वर्षों के अंतराल पर सिंहस्थ कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, निम्न में से किसने हिंदुस्तान की कुंजी ग्वालियर शहर को कहा था। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से किसने ग्वालियर शहर को हिंदुस्तान की कुंजी या हिंदुस्तान की चाबी कहा था। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का option number A, Warren Hastings ने। वारेन हेस्टिंग जो है यह एक अंग्रेज राजनीतिज्ञ था। इसने ग्वालियर शहर को हिंदुस्तान की कुंजी कहा था। और वारेन हेस्टिंग जो है यह बंगाल का प्रथम गवर्नर तथा बंगाल की सुप्रीम काउंसिल का अध्यक्ष था। यह सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर सत्रह सौ पिचासी तक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल भी रहा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों आप लोगों को जो पी डी एफ दिखाई दे रही है, जो कि मध्यप्रदेश पटवारी एग्जाम दो हज़ार तेईस के लिए बनाई गई है, जिसमें कि मध्यप्रदेश पटवारी एग्जाम की तैयारी के लिए mp gk की बेस्ट पी डी एफ आपको दिखाई दे रही होगी। साथ ही साथ हिंदी के दो हज़ार प्लस प्रश्नों की और कंप्यूटर के पच्चीस सौ प्लस प्रश्नों की पी डी एफ आप लोगों को दिखाई दे रही है, जो कि आप लोगों के एग्जाम में जरूर पूछे जाने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को यह सभी पी डी एफ डाउनलोड करना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके इन पी डी एफ को डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो आप गूगल पर जाकर सर्च करेंगे dabang classes इंस्टामोजो। क्या सर्च करना है दोस्तों आप लोगों को? dabang classes इंस्टामोजो आप लोग सर्च करेंगे, जिससे कि हमारा वेब पेज ओपन होकर आप लोगों के सामने आ जाएगा और आप लोग यहां से अपनी मनचाही पी डी एफ पटवारी एग्जाम, साथ ही साथ एमपी गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम जैसे कि एमपी कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार सोलह, सत्रह, बाईस और एमपी एसआई एग्जाम दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह, फॉरेस्ट एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए और साथ ही साथ जेल प्रहरी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए प्रीवियस ईयर पेपर की पी डी एफ भी डाउनलोड आसानी से कर पाएंगे, जिससे आने वाले एग्जाम की प्रिपरेशन आपकी बेहतर हो पाएगी और आप लोगों का भी आने वाले एग्जाम्स में सिलेक्शन हो पाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है, खजुराहो के उल्लेख के द्वारा मोहम्मद गजनी के छापे और विजय के दौरान राजधानी के रूप में किया गया था। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है इनमें से किसके द्वारा खजुराहो का उल्लेख राजधानी के रूप में मोहम्मद गजनी के छापे के दौरान किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर कौन सा होने वाला है, करेक्ट आंसर है बताइए जल्दी से, गजनी के साथ कौन सा इतिहासकार भारत आया था? तो राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर चार, अलबरूनी। अलबरूनी जो है मोहम्मद गजनी के साथ भारत आने वाला इतिहासकार था और एक लेखक था।
तो अलबरूनी ने ही खजुराहो का उल्लेख मोहम्मद गजनी के छापे के दौरान राजधानी के रूप में किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने वर्ष बारह सौ दो तीन में बुंदेलखंड पर आक्रमण किया और चंदेल शासक परमार्दी देव को पराजित कर कालिंजर, महो महोबा और खजुराहो पर अधिकार कर लिया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और महोबा जो है यह चंदेल शासकों की राजधानी थी, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, भारत में मानव जीवन की शीघ्र अतिशीघ्र और अनुलेखन किसको प्रदर्शित करती है? तो चार ऑप्शन आपको दिया गया और पूछा गया है कि भारत में मानवों द्वारा सर्वप्रथम जो शैलाश्रय और शैलचित्र है वह कहां बनाए गए थे? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, भीमबेटका की गुफाएं। आदि मानव अर्थात हम कह सकते हैं कि मानव जीवन के जो प्रथम शैलाचित्र और शैलाश्रय है वह भारत में भीमबेटका की गुफाओं में पाए जाते हैं। भीमबेटका की गुफाएं जो है यह रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज में स्थित है। भीमबेटका गुफाओं की खोज जो है उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में डॉक्टर विष्णुधर बाकड़कर के द्वारा की गई थी और यह पूरा पाषाण काल की मानी जाती है। इन्हें वर्ष दो हज़ार तीन में यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है। आगे बढ़ते हैं तो यह क्वेश्चन अभी कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार बाईस में पूछा गया था कि भीमबेटका की गुफाओं को यूनेस्को के द्वारा किस वर्ष विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया, तो आंसर होगा वर्ष दो हज़ार तीन में। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा गया था। तो यहां पर आप लोगों से पूछा है निम्न में से कौन सा ग्वालियर के सिंधिया शासकों की ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, शिवपुरी को। शिवपुरी को ग्वालियर के सिंधिया शासकों की ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में जाना जाता है। सिंधिया परिवार जो है यह ग्वालियर का मराठा शासक परिवार है। और यहां पर अगर शिवपुरी की बात की जाए तो शिवपुरी को पूर्व में सिपरी के नाम से भी जाना जाता था। यह ग्वालियर और झांसी के मध्य स्थित एक नेचर गेटवे है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा है युद्ध जो इंदौर, नागपुर और रीवा के तत्कालीन राज्यों को ब्रिटिश राज्य के अंतर्गत ले आया था। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से किस युद्ध के बाद इंदौर, नागपुर और रीवा ये जो तीनों ही राज्य हैं इन्हें अंग्रेजी शासन के अंतर्गत शामिल किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के बाद इंदौर, नागपुर और रीवा इन तीनों ही राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत लाया गया था। यह युद्ध अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह तक लड़ा गया था और इस युद्ध के बाद अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पण सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? तब आपका आंसर होगा पेशवा बाजीराव के द्वारा। और पेशवा बाजीराव द्वितीय को ही मराठों के पतन में सर्वाधिक योगदान इसी का माना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से पूछा गया था ग्वालियर के अंतिम महाराजा कौन थे? क्या पूछा गया है?
ग्वालियर के अंतिम महाराजा कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर एक माधवराव सिंधिया। माधवराव सिंधिया जो है यह ग्वालियर के अंतिम महाराजा थे। आगे चलते हैं, और अगर आपसे पूछा जाए कि ग्वालियर के सिंधिया वंश के संस्थापक कौन थे, तब आपका आंसर क्या होगा? तब आपका आंसर होगा राणोजी सिंधे। राणोजी सिंधे जो है यह ग्वालियर के सिंधिया वंश के संस्थापक थे। और अंतिम महाराजा कौन थे? तो यहां पर मैंने आपको बता दिया है माधवराव सिंधिया। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा गया था। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है होलकर मूल रूप से किससे संबंधित थे? मराठा राजवंश, राजपूत, मौर्य या सिंधिया? तो आपसे पूछा गया होलकर मूल रूप से किससे संबंधित थे, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर एक मराठों से। होलकर मूल रूप से मराठा थे। होलकर वंश इंदौर के मराठा शासक थे। इन्हें मूल रूप से एक चरवाहा जाति या कृषक वंश के रूप में जाना जाता है, जो मथुरा जिले से आकर दक्कन के गांव होल या हल में बस गए थे। इस गांव का नाम क्या था? होल या इसे हल के नाम से जाना जाता था। इसी गांव के निवासी होने के कारण इनका पारिवारिक नाम होलकर हो गया। इस राजवंश के संस्थापक मल्हार राव होलकर थे। इनकी मृत्यु के बाद इनकी पुत्रवधू अहिल्याबाई होलकर ने इस शासन की बागडोर संभाली थी और इस वंश की जो राजधानी है वह इंदौर थी, जिसे अहिल्याबाई होलकर के द्वारा महेश्वर स्थानांतरित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से पूछा है अंतिम महत्वपूर्ण होलकर शासक का नाम क्या था? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है अंतिम महत्वपूर्ण होलकर शासक का नाम क्या था, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number first Yashwantrao Holkar. अंतिम महत्वपूर्ण होलकर शासक का नाम यशवंत राव था। पानीपत के तृतीय युद्ध के बाद सत्रह सौ इकसठ में मल्हार राव होलकर ने इंदौर पर अधिकार कर लिया। मल्हार राव होलकर के बाद उनकी मृत्यु के बाद उनकी पुत्रवधू अहिल्याबाई होलकर ने पेशवा की अनुमति से प्रशासन का कार्यभार संभाला और अपने मृत्यु पर्यंत तक इंदौर पर शासन किया। इनके बाद यशवंतराव होलकर ने शासन की बागडोर संभाली थी और होलकर वंश के शासक तुकोजी तृतीय के बाद मध्य भारत में इस राज्य का विलय कर दिया गया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से पूछा है उज्जैन प्राचीन काल में अवंती की राजधानी थी और वहां पर किसका शासन था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट राजा विक्रमादित्य। उज्जैन प्राचीन काल में अवंती की राजधानी थी और वहां राजा विक्रमादित्य का शासन चलता था। वर्तमान उज्जैन शहर मालवा पठार के दक्षिणी किनारे पर क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है और इसे मध्य प्रदेश की धार्मिक नगरी के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ पर क्षिप्रा नदी के तट पर महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग स्थित है और प्रत्येक बारह वर्षों के अंतराल पर उज्जैन में सिंहस्थ कुंभ मेले का आयोजन भी किया जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है, चित्रकूट रामायण काल से ही एक लोकप्रिय नाम है, यह किस जिले में स्थित है? तो आपसे पूछा गया चित्रकूट किस जिले में स्थित है जो कि रामायण काल से ही जाना जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, सतना जिले में। चित्रकूट जो है यह सतना जिले में विंध्य पर्वतमालाओं के मध्य मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है। तो यह क्वेश्चन जो है अभी कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार बाईस में पूछा गया कि चित्रकूट किस नदी के तट पर स्थित है, तब आपका आंसर होगा मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है। इसे दस फरवरी दो हज़ार नौ को पवित्र नगर घोषित किया गया है। तो यदि आप लोगों से पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का पवित्र नगर किसे घोषित किया गया है, तब आपका आंसर होगा चित्रकूट को। राम भगवान राम और सीता और लक्ष्मण चित्रकूट के जंगलों में निवास करते थे और यहाँ पर चित्रकूट के जो प्रमुख दार्शनिक स्थल या धार्मिक स्थल है उनमें रामघाट, भरत मिलाप मंदिर, कामदगिरी मंदिर और साथ ही साथ जानकी कुंड, सती अनसुईया आश्रम और गुप्त गोदावरी, हनुमान धारा इत्यादि जो है यहाँ के दर्शनीय स्थल हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर आप लोगों से क्या पूछा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है भोपाल के नवाब कौन थे? क्या पूछा गया दोस्तों? भोपाल के नवाब कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number B, Faiz Mohammad Khan. दिए गए ऑप्शंस में से भोपाल के नवाब थे। फैज मोहम्मद खान सत्रह सौ बयालीस से सत्रह सौ सतहत्तर तक भोपाल के तीसरे नवाब रहे। अगर आपसे पूछा जाए कि भोपाल रियासत की स्थापना किसने की थी, तब आपका आंसर क्या होगा? तो दोस्त मोहम्मद खान के द्वारा भोपाल रियासत की स्थापना की गई, जो कि भोपाल के प्रथम नवाब थे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यदि आपसे पूछा जाए कि भोपाल के अंतिम नवाब कौन थे, तब आपका आंसर होगा हमीदुल्लाह खान भोपाल के अंतिम नवाब थे और इन्हीं के बाद भोपाल को मध्य भारत में शामिल कर लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहां पर आपसे क्या पूछा गया है, अठारह सौ अठारह में राजधानी महेश्वर से इंदौर में किसके द्वारा स्थानांतरित की गई थी? यदि आप वीडियो को ध्यान से देख रहे हैं तो मैं इसका आंसर आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का, बताइए जल्दी से, अठारह सौ अठारह में राजधानी महेश्वर से इंदौर किसके द्वारा स्थानांतरित की गई? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है आप लोगों का option number A, Malhar Rao Holkar के द्वारा। तीन नवंबर अठारह सौ अठारह में जो राजधानी है होलकर वंश की, यह महेश्वर से इंदौर मल्हार राव होलकर तृतीय के द्वारा की गई थी। यह भी आप लोगों को याद रखना है, मल्हार राव होलकर तृतीय के द्वारा। होलकर राजवंश की स्थापना मल्हार राव होलकर ने होलकर प्रथम ने की थी, यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। होलकर वंश की स्थापना मल्हार राव होलकर प्रथम ने की थी। और इंदौर की जो प्रसिद्ध महिला शासिका अहिल्याबाई होलकर हैं, जो कि मल्हार राव होलकर की पुत्र वधू थी, इन्होंने होलकर वंश की राजधानी इंदौर से महेश्वर स्थानांतरित की थी और फिर मल्हार राव होलकर तृतीय के द्वारा इंदौर के जो होलकर वंश की राजधानी है वह महेश्वर से इंदौर वापस स्थानांतरित की गई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया था परमार के परिवार को किसके द्वारा स्थापित किया गया था। आपसे पूछा गया है परमार के परिवार को इनमें से किसके द्वारा स्थापित किया गया था, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का option number D Rashtrakuta. Parmar राजवंश के जो शासक है यह प्रारंभ में राष्ट्रकूटों के सामंत थे और इस वंश के प्रारंभिक सदस्य जो है वह उपेंद्र राज या कृष्ण राज थे। तो आपको याद रखना है परमार राजवंश की स्थापना किसने की थी, तो आप कहेंगे उपेंद्र राज या कृष्ण राज, दोनों ही नाम आप लोगों को देखने को मिलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया था वह राजवंश जिसका तीसरी सदी के दौरान मध्य भारत पर नियंत्रण था। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से किस राजवंश का तीसरी सदी के दौरान मध्य भारत पर नियंत्रण था, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी सातवाहन। सातवाहन राजवंश का तीसरी शताब्दी के दौरान मध्य भारत पर नियंत्रण था। सातवाहन वंश का जो संस्थापक है वह कौन था यदि आपसे पूछा जाए तो आपका आंसर होगा सिमुक। और इनकी राजधानी क्या थी अगर आपसे पूछा जाए तब आपका आंसर होगा प्रतिष्ठान। और एक क्वेश्चन इनसे और पूछा जाता है, इनसे सिर्फ तीन ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन ये है और तीसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि किन शासकों के द्वारा शीशे के सिक्के जारी किए गए थे, किसके, शीशे अर्थात कांच के सिक्के जारी किए गए थे, तब आपका आंसर होगा सातवाहन शासकों के द्वारा शीशे के सिक्के जारी किए गए थे। यह भी आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया है, किस वर्ष में पेशवा बाजीराव द्वितीय ने सागर जिले का एक बड़ा भाग ब्रिटिशों को सौंप दिया था। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, वर्ष अठारह सौ अठारह में। वर्ष अठारह सौ अठारह में पेशवा बाजीराव द्वितीय ने सागर जिले का एक बड़ा भाग ब्रिटिशों को सौंप दिया था। उस समय सागर में चार तहसीलें हुआ करती थी जिसमें खुरई, सागर, रहली और नंदा शामिल थी। मराठाओं के पतन में सर्वाधिक योगदान जो है बाजीराव द्वितीय का ही माना जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया था मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र अवंती महाजनपद से जुड़ा हुआ था। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है मालवा, दूसरा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, तीसरा ऑप्शन है बघेलखंड और चौथा ऑप्शन है बुंदेलखंड। तो राइट आंसर आपको बताना है क्या है, इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों option number A Malwa. Malwa जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो आप लोगों से यहां पर पूछा गया है मध्यप्रदेश का कौन सा क्षेत्र अवंती महाजनपद से जुड़ा था, तो इसका जो राइट आंसर है वह है मालवा। उज्जैन जो जिला है इसके अंतर्गत जितना भी क्षेत्र आता है तो वह सभी मालवा क्षेत्र के अंतर्गत शामिल है। तो प्राचीन में उज्जैन को ही अवंती के नाम से जाना जाता था, तो अवंती महाजनपद में जो मालवा क्षेत्र है यह जुड़ा हुआ था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है कहा जाता है कि इस सॉन्ग शासक ने किस शुंग शासक ने सांची स्तूप को नष्ट किया था? तो यहां पर सॉन्ग हो गया गलती से, देखिए यहां पर सॉन्ग ना होकर शुंग शासक है। पूछा गया है इनमें से किस शुंग शासक ने सांची स्तूप को नष्ट किया था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number C, Pushyamitra Shunga ने। शुंग वंश पुष्यमित्र शुंग ने सांची स्तूप को नष्ट किया। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित सांची स्तूप का निर्माण तीसरी सदी में सम्राट अशोक महान के द्वारा करवाया गया था, जिसमें भगवान बुद्ध के कुछ अवशेष रखे गए थे। तो आप लोगों से अगर पूछा जाए कि जो सांची है यह किस नदी के तट पर स्थित है, तब आपका आंसर होगा बेतवा नदी के तट पर स्थित है। और यह किस धर्म से संबंधित है, तो अब आपका आंसर होगा बौद्ध धर्म से संबंधित है। इसका निर्माण मौर्य शासक सम्राट अशोक ने करवाया था। देखिए यहां पर पूछा गया है मध्य प्रदेश के पूर्वी भागों में मूल रूप से किसका शासन था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, गोंड शासकों का। मध्य प्रदेश के पूर्वी भागों में मुख्य रूप से गोंड शासकों का शासन था। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, यदि आप लोगों ने अभी तक हमारी MP gk की बारह सौ पचास प्लस बेस्ट एम सी क्यू की पीडीएफ फाइल डाउनलोड नहीं की है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके इस पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लें। इसमें mp gk के हर चैप्टर से सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट साबित होंगे। इसी पीडीएफ में से आप लोगों के कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार बाईस में mp gk के सभी क्वेश्चन पूछे गए थे, इसलिए आपको यह पीडीएफ काफी अच्छे से पढ़ना है और आने वाले एग्जाम की अच्छे से तैयारी करना है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके इस पीडीएफ को तुरंत डाउनलोड कर लीजिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों को दिया है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय रूप से भाग लेने वाली जनजाति कौन सी थी? यह क्वेश्चन जो है हाल ही में कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार बाईस और पटवारी एग्जाम दो हज़ार सत्रह में पूछा गया प्रश्न है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय रूप से भाग लेने वाली जनजाति कौन सी थी? तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, भील। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय रूप से भाग लेने वाली जनजाति भील थी, यह भी आपको याद रखना है। और इस इस विद्रोह में भीलों का जो नेतृत्व है वह टंट्या भील के द्वारा किया गया था। टंट्या भील को तो आप सभी जानते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है किसने ताजुल मस्जिद का निर्माण किया था? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से किसने ताजुल मस्जिद का निर्माण किया, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह क्या है? तो करेक्ट आंसर आप लोगों का यहां पर होने वाला है option number A, Bahadur Shah Zafar. यहां पर क्वेश्चन होना था कि किसके शासनकाल के दौरान, क्वेश्चन थोड़ा सा गलत यहां पर टाइप हुआ है, किसके शासनकाल के दौरान ताजुल मस्जिद का निर्माण किया गया, तब आपका आंसर होगा दोस्तों बहादुर शाह जफर के शासनकाल के दौरान ताजुल मस्जिद का निर्माण किया गया था। भोपाल में स्थित भारत की विशाल मस्जिदों में से एक ताजुल मस्जिद का निर्माण शाहजहां बेगम ने करवाया था। तो यह पूछा जाए कि अगर किसने इसका निर्माण कराया, तब आपका आंसर क्या होगा? शाहजहां बेगम ने इसका निर्माण कराया था। ताजुल मस्जिद का अर्थ है मस्जिदों का ताज, और यह जो मस्जिद है इसका निर्माण बहादुर शाह जफर के समय में किया गया था और इस मस्जिद में हर साल तीन दिन का इज्तिमा उर्स होता है। तो यह क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश के किस शहर में इज्तिमा उर्स का आयोजन किया जाता है, तब आपका आंसर होगा भोपाल में। और भोपाल में कहाँ किया जाता है? तो ताजुल मस्जिद में किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा गया है, तो यहां पर आपसे पूछा है राजा भोज किस राजवंश का हिस्सा थे। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है राजा भोज किस राजवंश का हिस्सा थे, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, परमार राजवंश का। राजा भोज जो है यह परमार राजवंश का हिस्सा थे। यह परमार राजवंश के नौवें शासक और सर्वाधिक शक्तिशाली शासक थे। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जिसमें राजा मार्तंड और सरस्वती कंठाभरण आदि शामिल है। उन्होंने कविराज की उपाधि धारण की थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया है, इतिहास के अनुसार किसने ग्वालियर की स्थापना की थी। क्या पूछा गया दोस्तों, इतिहास के अनुसार किसने ग्वालियर की स्थापना की थी, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, सूरज सेन ने। इतिहास के अनुसार ग्वालियर की स्थापना बघेल शासक सूरज सेन के द्वारा की गई थी और ग्वालियर को गालव ऋषि की तपोभूमि भी कहा जाता है। यह क्वेश्चन अभी जो है कांस्टेबल एग्जाम में पूछा गया था कि इनमें से किस ऋषि की तपोभूमि कहा जाता है ग्वालियर को, तो आंसर था ग्वालियर को गालव ऋषि की तपोभूमि भी कहा जाता है। ग्वालियर शहर की स्थापना बघेल शासक सूरज सेन के द्वारा की गई थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें एमपी गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम में सफलता पाने के लिए। यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है खजुराहो किन शासकों की राजधानी थी, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर एक, चंदेल शासकों की। खजुराहो जो है यह चंदेल शासकों की प्रथम राजधानी थी और प्रथम राजधानी थी। कुछ समय बाद चंदेल शासकों ने अपनी राजधानी जो है महोबा को बनाया था। तो ये दोनों ही राजधानियां आपको याद रखना है। क्वेश्चन में पूछा गया है खजुराहो किन शासकों की राजधानी थी, आंसर होगा चंदेल शासकों की। और चंदेलों की दूसरी राजधानी क्या थी, तो आपका आंसर होगा महोबा। प्रत्येक वर्ष खजुराहो में शास्त्रीय नृत्य महोत्सव का आयोजन किया जाता है। खजुराहो में चंदेल शासकों के द्वारा टोटल पिचासी मंदिरों का निर्माण कराया गया था, जिनमें से वर्तमान में बाईस ही मंदिर अस्तित्व में है। खजुराहो जो है यह मंदिरों के लिए जाना जाता है। खजुराहो को पत्थरों पर तराशी गई नगरी भी कहा जाता है। खजुराहो में स्थित कंदरिया महादेव मंदिर जो है इन सभी मंदिरों में सबसे बड़ा मंदिर है, जिसका निर्माण चंदेल शासक विद्याधर के द्वारा करवाया गया था। और इस मंदिर की तुलना, कंदरिया महादेव मंदिर की तुलना जो है भुवनेश्वर के लिंगराज मंदिर से की जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है आसन आश्रय है यह किस समय के पुरातात्विक स्थल है।
चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो देखिए यहां पर क्वेश्चन में मिस्टेक हुआ है, यहां आसन ना होकर है भीम बेटिका। क्या है दोस्तों? भीम बेटिका पाषाण आश्रय। क्या दिया है? भीम बेटिका पाषाण आश्रय, ये है क्वेश्चन, ठीक है। यहां आसन की जगह ना आकर क्या आएगा? भीम बेटिका पाषाण आश्रय है, यह किस समय के पुरातात्विक स्थल है? तब आपका आंसर क्या होगा? तब आपका आंसर होने वाला है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पूरा पाषाण। भीम बेटिका जो है यह पाषाण आश्रय है जो कि आदिमानव के द्वारा बनाए गए थे और यह पूरा पाषाण काल से संबंधित है। भीमबेटका मध्य प्रदेश के रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज में स्थित पूरा पाषाण कालीन शैलाश्रय और शैल चित्र यहाँ पर स्थित है जो कि आदि मानवों के द्वारा निर्मित किए गए थे और वर्ष दो हज़ार तीन में यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है। अगर आपसे पूछा जाए कि भीमबेटका की खोज किसने की थी, तब आपका आंसर होगा डॉक्टर विष्णु श्रीधर बाकड़कर ने। और यह क्वेश्चन कांस्टेबल एग्जाम दो हज़ार बाईस में अभी पूछा गया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए दोस्तों, यहां पर हमने आप लोगों के लिए क्विज रखी है जिसका आंसर आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है, मध्य प्रदेश का सबसे नवीनतम इक्यावनवां जिला कौन सा है? क्या पूछा गया? मध्य प्रदेश का सबसे नवीनतम इक्यावनवां जिला कौन सा है? बावनवां नहीं पूछा है, इक्यावनवां पूछा है। तो इसका राइट आंसर आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बटन जरूर दबाएंगे। साथ ही साथ यदि आप लोगों को MP patwari एग्जाम के किसी भी सब्जेक्ट की पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना है तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आसानी से डाउनलोड करके अपनी प्रिपरेशन को बेहतर करके पटवारी एग्जाम में सिलेक्शन ले सकते हैं। तो इसी के साथ आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। जय हिंद।